हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आशीष गौतम के साथ adda247 हमारे से यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज है 30 November की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ का डिस्कशन करेंगे। आप लोगों से गुजारिश रहेगी कि if possible अगर आप लोग शेयर कर सकते हो तो प्लीज़ यार एक बार सेशन को शेयर करना स्टार्ट करिएगा। ओके, कैसे क्या रहेगा सेशन डिटेल में डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट MCQs भी हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी है। इवन एक पॉवर्टी इंडेक्स आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें कि बिहार ने टॉप किया है। ओके, और कैसे टॉप किया वो भी देखेंगे, और केरल की बात करेंगे उसने भी टॉप किया है। अभी दोनों ने किसने ऊपर से टॉप किया, किसने नीचे से टॉप किया है, हर तरीके से डिस्कशन करेंगे। इवन किस मैथोलॉजी पर वो ये <clears throat> indexes तैयार किया गया है, ये सारी चीज़ों का, या इवन किन पैरामीटर्स पर बहुत कुछ है। रजनीश कुमार साहब का इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, एक इंडियन ओरिजिन शायद ट्विटर के CEO बने हैं, किनको रिप्लेस किया है, सारी चीज़ों का मिला जुलाकर काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है। प्लीज़ यार एंड तक देखिएगा और जुड़े रहिएगा। ओके, सबसे पहले बढ़ेंगे मोटिवेशनल कोट के साथ। ये जो कोट लिखा है ना, इसे दो तरीके से लोग पढ़ते हैं। पहले तो आप ही पढ़िए, your time is coming soon, hold and be strong. यार अपना टाइम अभी सही नहीं चल रहा है, अपना टाइम सही नहीं चल रहा, आएगा आएगा आएगा, इंतजार में आएगा, प्रयास नहीं हो रहा, इंतजार में आएगा टाइम। <clears throat> Time हर वक्त सही होता है, हर वक्त सही होता है। आप एक बताइए, क्या मतलब आप दुनिया में अगर देखते हैं तो कोई भी व्यक्ति ऐसा है कि जो कुछ नहीं कर रहा? बहुत ही रेयर होगा, कोई ना कोई कुछ ना कुछ तो लाइफ में कर ही रहा है ना, कुछ छोटा कुछ बड़ा, कुछ ना कुछ तो कर रहा है ना। इवन जैसे हम लोग बोलते हैं कि यार ये देखिए, ये यहाँ पर इसको रोजगार नहीं है इसके पास, बट फिर भी वो कुछ ना कुछ कर रहा होगा ना, कोई हाथ पर हाथ रख के तो नहीं बैठता। ओके, तो लाइफ में भी यही जरूरत होती है, आपको ना रुकने की नहीं है, आपको चलते रहना है, रुकना नहीं है, चलते रहना है। ये जो टाइम आएगा आएगा, ये पॉजिटिविटी अच्छी चीज है, बट इस पॉजिटिविटी के लिए आपको एग्जीक्यूशन भी करना पड़ेगा। आप सिर्फ इस इंतजार में बैठे अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, अपना टाइम आएगा, एक दिन मेरे को ये करना है, एक दिन वो करना है, हाँ ठीक है, ख्याली पुलाव पकाते रहो, इंतजार में बैठे रहो, टाइम आएगा। क्या उसके लिए प्रयास कर रहे हो? ये जो जिंदगी है ना मेरे दोस्त, ये इम्तिहान लेती रहेगी, लेती रहेगी, लेती रहेगी। तो इस दौर में बढ़ते रहिए, आगे चलते रहिए मेरे दोस्त, रुकने का नहीं है। और ये जब दौर में आप आगे बढ़ते रहेंगे ना, तो किसी एक वक्त पर आप उस जगह से मिल जाएंगे जिसके लिए आप बने हुए हो। तब आप कहोगे यार अपना टाइम आ गया। लेकिन ये भी क्या कह रही है कि मैं तो यहां हूं, तू यहां है बेटा, यहां तक आ तो सही। देखो ना बेटा, मैं यहां हूं, तू यहां है, यहां आ तो सही। और यहां बैठकर आप ये इंतजार करो कि ये यहां पर आएगा। कुआं प्यासे के पास आता है कि प्यासा कुएं के पास जाता है? बस वही है मेरे दोस्त, थोड़ा चीजों को समझो, अपने एफर्ट्स को और बेहतर करो। ओके, जो सोच रहे हो उसे एग्जीक्यूट करो। जब रिजल्ट आए, अगर रिजल्ट फेवर में नहीं है तो एनालिसिस करो क्यों फेवर में नहीं है, जहां कमियां उस पर काम करो। फिर देखो हर दिन एहसास होगा आपको, अगर इस चीज को अपनाते हो, हर दिन एहसास होगा आज जो मैंने किया है ना, कल उससे मुझे बेहतर करना है, जो मैंने आज किया, जो कमियां रही उसको और अच्छा करना है। ओके, तो ये पॉजिटिव थॉट, ये छोटी छोटी चीजें हैं, थंब रूल बना लो लाइफ का, चीजें बेहतर होने लग जाएंगी। ओके, चलिए स्टार्ट करें। Good morning, good morning. जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, तब तक फोड़ेंगे नहीं। ओके, <clears throat> चलो एक दिन आपकी शादी का टाइम भी आएगा, अरे आएगा क्यों नहीं आएगा मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद फिर current affairs का थोड़ा टाइम कम करना पड़ेगा। चलो अब बढ़ते मेरे भाई, जरा देखना। अच्छा एक और इंपॉर्टेंट लास्ट, आज आपका मंथ एंड है और 30 नवंबर आज लास्ट डेट है, 30 नवंबर। और 30 नवंबर लास्ट डेट मतलब ये है कि डबल वैलिडिटी की आज आखिरी डेट है, यानी कि अगर आप लोग इनरोल कराना चाहते हैं डबल वैलिडिटी में bank महापैक में, तो आज आपके पास आज लास्ट मौका है 12 बजे तक आप इनरोल करा लीजिएगा, क्योंकि कल से बेटा ये डबल वैलिडिटी हट जाएगी bank महापैक में, फिर लास्ट मंथ में नेक्स्ट मंथ में आएगी। ओके, तो ऐसे में जरूरी है कि ऐसे एस्पायरेंट जो इंटरेस्टेड है और जिनको bank महापैक लेना है, उनसे मेरी गुजारिश है कि प्लीज adda247 ऐप पे जाइए, चाहे 6 मंथ वाला लीजिए, 12 मंथ वाला लीजिए, डबल वैलिडिटी आपको मिलेगी। कोड जरूर याद रखिएगा बाय करने के दौरान, it is Y168। Okay, ये कोड है ना मेरे दोस्त, आज पता नहीं क्या हो गया, ये चल क्यों नहीं रहा, चल जा भाई, ये नहीं चला तो काम कैसे चलेगा, चल जा। हाँ, Y168 code लगा लेना, इस पर आपको 78% डिस्काउंट मिल जाएगा। एंड में पढ़ लेंगे। अब मुद्दे की बात पर आते हैं। वॉरियर रेड की नेक्स्ट क्लास कब होगी? सारी क्लास 1 दिसंबर से रिज्यूम कर दूंगा जो भी है। <clears throat> Ring Wandering bagged coveted Golden Peacock Award at the closing ceremony of 52nd edition of International Film Festival of India in Goa. It is directed by whom? Goa में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के 52वें संस्करण के समापन समारोह में रिंग वॉन्डरिंग ने प्रतिष्ठित गोल्डन पिकॉक पुरस्कार जीता। यह किसके द्वारा निर्देशित है बताइए मेरे भाई। It is directed by whom? 52nd International Film Festival of India का कल मैंने एक सेशन कराया था। ओके, कल एक इंपॉर्टेंट सेशन कराया था, मुझे लगता है कि यार सभी लोगों ने उस सेशन को देखा तो जरूर होगा, जिन्होंने नहीं देखा don't worry, मैं रिवीजन आज करा दूंगा इस वाले सेशन में पूरा का पूरा। इसका आंसर दीजिएगा जरा। बहुत बढ़िया। जापानीज डायरेक्टर है, इनका नाम है मसाकाजू कानेको। ओके, मसाकाजू कानेको ये एक जापानीज डायरेक्टर है और 52nd International Film Festival of India में गोल्डन पिकॉक अवार्ड इस मूवी ने जीता है, रिंग वॉन्डरिंग ने, जो कि इनके द्वारा डायरेक्ट की गई है। बाकी के नाम देखिए, मार्टिन स्कॉर्से एंड स्टेबन सजाबो। ये कौन है? मार्टिन स्कॉर्सेसे एंड स्टेबन सजाबो, इनको Satyajit Ray life time achievement award दिया गया। Okay, Satyajit Ray life time achievement award से किनको नवाजा गया? मार्टिन स्कॉर्से एंड स्टेबन सजाबो को। ओके, और ये जो व्यक्ति है मार्टिन स्कॉर्से, ये अमेरिकन फिल्म मेकर है, और ये जो स्टेबन सजाबो ये हंगरी, ओके, हंगरी से है। ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है।
हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को, इन दोनों को Indian film personality of the year award से नवाजा गया। Indian film personality of the year award से किसे नवाजा गया? हेमा मालिनी एंड प्रसून जोशी को। मार्टिन स्कॉर्सेसे एंड स्टीवन सजाबो को Satyajit Ray life time achievement award से नवाजा गया। ओके, एंड मसाकाजू काने को, ये रिंग वॉन्डरिंग के जापानीज डायरेक्टर और 52nd edition international film festival of India में गोल्डन पिकॉक अवार्ड से नवाजा गया। ओके, नेक्स्ट अगला, साउथ अफ्रीकन फिल्म बराकत या Barkat, Russian film the sun above me never set by director Lyubov Borisova has shared the best film award in the 6th edition of BRICS Film Festival. असल में हुआ क्या कि जो दक्षिण अफ्रीकी फिल्म है बरकत और निर्देशक होसोब बोरिसोवा की रूसी film the sun above me never set in BRICS film महोत्सव के छठे संस्करण में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार साझा किया। मतलब ये देखो, एक साउथ अफ्रीका की फिल्म है बरकत और एक रशिया की फिल्म है sun above me never set, जो कि डायरेक्ट की गई थी ल्यूबोव बोरिसोवा के द्वारा। इन दोनों मूवी को ब्रिक्स जो फिल्म फेस्टिवल रहा छठा संस्करण, उसमें बेस्ट फिल्म अवार्ड दिया गया। ये जो बरकत मूवी है इसके डायरेक्टर का नाम क्या है? सो गाइस इसके डायरेक्टर का नाम है एमी जेमटा। ये तो यार याद होगा तुम लोगों को, अगर ये भी याद ना हो तो फिर तो दिक्कत वाली बात है। कल मैंने ये पूरा का पूरा डिटेल में तुम लोगों को समझाया था, ठीक है, कि साउथ अफ्रीकन फिल्म के डायरेक्टर का नाम है एमी जेमता, ओके। अब जरा बाकी देखना, धनुष की बात कर लेते हैं, लारा बोल्दोरोनी, इनकी बात कर लेते हैं। धनुष एक मूवी है, इसका नाम है असुरन, असुरन, ओके। और असुरन में जो बेस्ट एक्टर अवार्ड दिया गया है, बेस्ट एक्टर ये धनुष को दिया। असुरन के लिए बेस्ट एक्टर अवार्ड धनुष को दिया गया ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल में। ओके, बेस्ट एक्ट्रेस रही हैं लारा बोल्दोरोनी। ओके, लारा बोल्दोरोनी किसके लिए? On wheel, okay, on wheels. Best actress on wheels के लिए Lara Boldoroni, best actor Asuran के लिए धनुष हो गए, तो ये क्लियर हो गया। येन हैन, येन हैन या हैन येन ऐसा पढ़ोगे, अ लिटिल रेड फ्लावर के लिए, a little red flower, okay, little red flower के लिए जो हैन येन है इनको जूरी स्पेशल मेंशन अवार्ड दिया गया, jury special mention award, okay, from China. देखिए ये जरूर याद रखिएगा, लूरी, सॉरी लूरी नहीं, it is jury, jury special mention award किनको दिया गया? हैन येन को। किसके लिए दिया गया ये हैन येन को? तो दोस्त ये है आपका लिटिल रेड A little red flower. Okay, Amy Jemta clear हो गए। Lucia Murat, okay, Lucia Murat best director award दिया गया, बेस्ट, ये सब ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल का है, बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड। ओके, किस मूवी के लिए? It is Anna, Anna, okay, Anna. एक दो बार में नहीं याद होगा बट हम पढ़ते रहेंगे तो अपने को याद हो जाएगा। तो ये अपने लिए ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल थोड़ा सा क्लियर हो गया, और अपने लिए ये दोस्त International Film Festival of India थोड़ा सा क्लियर हो गया। ओके, आगे पूरा कर लेंगे। Who has been named Czech Republic new prime minister? किसको चेक गणराज्य का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? चेक गणराज्य सेज रिपब्लिक, जिसकी कैपिटल है प्राग, करेंसी वहां पर चलती है कूना। ओके, इसके जो नए प्राइम मिनिस्टर बने उनका नाम है पैट्री फाइला। ओके, पैट्री फाइला अब्दुल, ये देखो ऑप्शन, अब्दुल गुरना रज्जाक, अब्दुल रज्जाक गुरना। हम लोगों ने भी नोबेल प्राइज पढ़ा था। Okay, 2021 Nobel prize for literature ये किसको दिया गया है? लिटरेचर में, साहित्य में नोबेल प्राइज 2021 का किसको दिया गया? तो वो दोस्त ये है UK based Tanzanian writer. Okay, और इनका जन्म हुआ था, एक आइलैंड है जंजीबर। ओके, तो यूके बेस्ड तंजानियन राइटर, इनका नाम है अब्दुल रज्जाक गुरना, और इनको 2021 का नोबेल प्राइज दिया गया था फॉर लिटरेचर, साहित्य के लिए। तो ये option clear. Maria Ressa, Maria Ressa क्या है असल में? ये जो मारिया रेसा है इनको भी नोबेल प्राइज ही दिया गया है, और ये जो प्राइज दिया गया इन दो को दिया गया, दिमित्री मुरातोव और मारिया रेसा। और ये नोबेल प्राइज रहा था पीस के क्षेत्र में, शांति के क्षेत्र में। ये जो मारिया रेसा है ये किस कंट्री से आती हैं दोस्त? Philippines. Okay, Philippines, Philippines America नहीं, मारिया रेसा। दिमित्री मुरातोव भी ये रशिया से हैं, दोनों ही जर्नलिस्ट हैं, और दोनों को ही रशिया से Dmitry Muratov, Maria Ressa Philippines हो गई, और दोनों को नोबेल प्राइज दिया गया पीस के क्षेत्र में। तो ये क्लियर, ये क्लियर। ओके, दो कैटेगरी। तीसरी कैटेगरी पर आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज किनको दिया गया है? तो दो डेबिट कार्ड को। किनको? Debit card. Even debit card के अलावा एक नाम और है, Joshua Angrist, Joshua Angrist. Okay, Joshua Angrist. एक नाम था गुइडो इम्बेंस, गुइडो इम्बेंस। अगर याद नहीं है ना तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, बहुत दिन हो गए मेरे को पढ़ाए हुए तो मैं ये, ठीक है। तो जरा देखिए यहां पर गुइडो इम्बेंस, जोशुआ एंग्रिस्ट, इन दोनों को इकोनॉमिक्स में प्राइज दिया गया, किनके साथ? डेबिट कार्ड के साथ। तो तीन लोगों को इकोनॉमिक्स में दिया गया, डेबिट कार्ड हो गए, जोशुआ एंग्रिस्ट हो गए और गुइडो इम्बेंस हो गए। ओके, तो इकोनॉमिक्स क्लियर हो गया यहां पर हम लोग के लिए, ये लिटरेचर क्लियर हो गया, ठीक है, पीस क्लियर हो गया। टोटल मिलाकर कितनी कैटेगरी होती है जिसमें दिया जाता है? 6 कैटेगरी होती है, ठीक है भाई। कौन कौन सी कैटेगरी क्लियर है? इकोनॉमिक्स क्लियर है, पीस क्लियर है, लिटरेचर क्लियर है। केमिस्ट्री में किसको दिया गया? केमिस्ट्री, जब रिवाइज ही कर रहे तो सारा कर लेते। केमिस्ट्री में कितने लोगों को इस बार अवार्ड दिया गया? केमिस्ट्री में दो लोगों को दिया गया है सर, डेविड लिस्ट, एक नाम था बेंजामिन लिस्ट, बेंजामिन लिस्ट, और एक नाम था David Macmillan. Okay, David Macmillan. दोस्त बेंजामिन लिस्ट, डेविड मैकमिलन, इन दोनों को नोबेल पीस प्राइज दिया गया था केमिस्ट्री में। जो मॉलिक्यूल्स थे उसकी बिल्डिंग को लेकर, उसको बनाने को लेकर जो भी काम रहा था उसके लिए यहां पर यह अवार्ड दिया गया। इवन दोस्त ये केमिस्ट्री हो गया चार कैटेगरी, पांचवी कैटेगरी उठा लेते हैं, it is physiology and medicine. Okay, physiology medicine में भी दो लोगों को दिया गया इस साल, David Julius and Ardem Patapoutian, okay. तो डेविड जूलियस, आडम पेटापोशियन, इनको फिजियोलॉजी और मेडिसिन में नोबेल प्राइज दिया गया। फिजियोलॉजी क्लियर, ठीक है, chemistry clear, peace clear, literature clear, economics यहां लिख लेते हैं इधर दोस्त। फिजिक्स, फिजिक्स में कितने लोगों को अवार्ड दिया गया है फिजिक्स में? तो फिजिक्स में भी यहां पर इस साल तीन लोगों को, मैक्सिमम तीन लोगों को मिल सकता है, ये तीन लोगों को अवार्ड दिया गया। और कौन तीन है वो? स्यूकुरो मनावे, स्यूकुरो मनावे, ओके, एक नाम हो गया। दूसरा नाम है यहां पर जियोर्जियो पारिसी, जियोर्जियो पारिसी, ओके, या पैरिसी, जियोर्जियो पैरिसी, स्यूकुरो मनावे। तीसरा नाम था Klaus Hasselmann, Klaus Hasselmann, Hasselmann, okay. तो Klaus Hasselmann, Giorgio Parisi, Syukuro Manabe, इन तीनों को ये फिजिक्स में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। ये मैं मानता हूं यार याद नहीं होगा तुम लोगों को, ठीक है, नहीं याद होगा फिजियोलॉजी में या फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, जो नए नए पढ़ रहे हैं, जो पहले से पढ़ रहे होंगे उनको सबको याद होगा। तो भाई रिवाइज करते रहो, चीजें याद रहेंगी, एक दिन के लिए छोड़ दोगे बहुत दिक्कत में आने वाले हो फिर। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Cherry blossom festival was celebrated in which state? Cherry blossom festival किस राज्य में मनाया गया? अपने लिए आंसर बनता है यहां पर मेघालय, मेघालय की कैपिटल शिलोंग में। इसके अलावा जरा देखो, फगली फेस्टिवल कल यहां का पड़ा था, लद्दाख का लोसार रहा, राजस्थान का गंगौर फेमस पड़ा, मध्य प्रदेश का एक हम लोगों ने पढ़ा था तानसेन समारोह, Mandu festival, Namaste Orchha festival, okay, और भी फेस्टिवल अभी लिस्ट में देख लेंगे, लिस्ट दी है। To promote tourist destination Aharbal, first ever Aharbal festival held in which state oblique union territory? पर्यटन स्थल अहरबल को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में पहली बार अहरबल महोत्सव आयोजित किया गया? इसका आंसर दीजिए जरा, किस स्टेट में रहा था अहरबल फेस्टिवल? ओके, तानसेन मध्य प्रदेश है भाई। तानसेन जो है ये ग्वालियर में हर साल मनाया जाता है, हर साल तानसेन समारोह, अवार्ड भी दिया जाता है वहां पर, वो भी इंपॉर्टेंट बनता है। बहुत बढ़िया।
आंसर बनेगा option number 5 Jammu and Kashmir. अब बाकी के जरा ऑप्शन जितने भी इन सभी को देख लेते हैं, लिस्ट है उसको कंप्लीट कर लेते हैं। रज पर्व ये पहले भी पढ़ा चुका हूं। रज पर्व जो है ये उड़ीसा का है। नुआखाई उड़ीसा छत्तीसगढ़ दोनों में सेलिब्रेट किया जाता है। चेरी ब्लोजम फेस्टिवल ये मेघालय का है and cherry blossom Mao festival ये मणिपुर में रहता है। मणिपुर में लुई नगाइनी सिरुई लिली फेस्टिवल लाई हरोबा भी है। चापचरकूट फेस्टिवल ये मिजोरम में है, ये भी इंपॉर्टेंट है। चापचरकूट फेस्टिवल ये कहा मिजोरम में। पंग लहापसोल सागा दावा ये कहां का? सिक्किम का। पंग लहापसोल सागा दावा सिक्किम। नमस्ते ओरछा चिली तानसेन समारोह मांडू खजुराहो डांस फेस्टिवल ये सब मध्य प्रदेश के हो गए। Kala Ghoda art festival Mumbai, flamingo festival Andhra Pradesh, international kite festival Gujarat, Pagli and Losar, ये लोसार हिमाचल प्रदेश में भी है, लद्दाख में भी है। Okay, Phuldei festival Uttarakhand, hornbill and Matsu Mong, okay Maotsu Mung ये नागालैंड हो गया। हॉर्नबिल नागालैंड है और पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल ये अरुणाचल प्रदेश का है, अरुणाचल प्रदेश। ओके भाई, ओनम एंड मकर विलक्कू ये केरल हो गया, ओनम मकर विलक्कू। आदि पेरुकू आदि मानसून कहते हैं, पोंगल फेस्टिवल तमिलनाडु है ये। थाई पूसम तमिलनाडु है। सानी प्यारची फेस्टिवल पुडुचेरी है। गंगौर राजस्थान है। लोसार यहां देखो लद्दाख में भी है, हेमिस फेस्टिवल लद्दाख में, एंड बोनालू फेस्टिवल ये तेलंगाना रहा था। क्लियर है? एक मैं फिर बोल रहा हूं, एक दो बार ही पढ़ना पड़ेगा तब जाके ये याद होगा। अगर सोचो कि नहीं एक बार में पढ़े और बिल्कुल याद हो जाए, ठीक है, वो सकला का बुम बुम वाले झुमरू हो रहे हो कि हाँ नहीं भैया लैपटॉप सर के नीचे रखा और सब कुछ आ जाए, तो वो तो हो नहीं पाएगा। ठीक है, कंसिस्टेंट मेहनत करनी पड़ेगी तभी काम चलेगा। तो ये लिस्ट पूरी की पूरी याद होनी चाहिए। उड़ीसा, रजपर, नुआखाई, मतलब कोई सोते में भी पूछ ले अच्छा पंगल हाफसोल तो आंसर आना चाहिए सिक्किम। फ्लेमिंगो फेस्टिवल आंध्र प्रदेश आना चाहिए। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड, तो हॉर्नबिल पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश हो गया। ओके, लोसार फेस्टिवल लद्दाख में भी है, ये हिमाचल प्रदेश में भी है आपका। ठीक है, गंगौर फेस्टिवल ये एग्जाम का पार्ट बना था। ठीक है, ये राजस्थान जरूर याद रखना। सानी पियारची फेस्टिवल इंपॉर्टेंट है, पुडुचेरी। अच्छा, इसके अलावा अगर मेरे से कोई भी स्किप हो रहा है, रिसेंट का रहा है, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हो आफ्टर वीडियो। ठीक है, नेक्स्ट आगे, Indian airforce received 2 Mirage 2000 fighter aircraft at its Gwalior airbase. Dassault Aviation is which country's company? अब डेसॉल्ट एविएशन उसके द्वारा इन मिराज को तैयार किया गया था, भारत को दो मिल भी गए ग्वालियर एयरबेस में। सवाल ये कि डेसॉल्ट एविएशन किस देश का कंपनी है? Okay, Dassault Aviation is a company of which country? दोस्त जब कभी भी कोई भी डिफेंस रिलेटेड आए ना तो आप एक काम कर लिया करिए, छोटा सा एक होमवर्क अपने लिए रखिए। ये होमवर्क आपको डेली करना पड़ेगा जब भी डिफेंस की न्यूज आ रही है, डीआरडीओ, इसरो, अब इसको मैं इसरो को भी ऐड कर दे रहा हूं, DRDO related news, ISRO related news, या फिर ये Bharat Earth Movers Limited, okay, Bharat Heavy Electricals Limited के, या बीईएल हो गया, ठीक है, या इवन HAL हो गया, ये जितनी भी है, इवन इसी में जोड़िएगा आप लोग एक्सरसाइज भी, जितनी भी एक्सरसाइज होती है इन सभी को कनेक्ट करो। एक भी डिफेंस की न्यूज आती है, कोई भी डिफेंस की न्यूज आती है, प्लस इसके साथ डिफेंस रिलेटेड डेज, उनके फाउंडेशन ईयर, ओके, उनका रेजिंग डे, उसी के साथ उसके हेड। अब ये आपका काम क्या होगा, अगर डिफेंस से रिलेटेड न्यूज आ रही है तो वो आपको सिर्फ एक न्यूज के तौर पर काम नहीं कर रही, वो आपके डेज का रिवीजन करा रही है, फाउंडेशन डे भी करा रही है, रेजिंग डे भी करा रही है, कौन सा रेजिंग डे है, इवन उनके हेड भी करा रही है, उस संस्था रिलेटेड स्टैटिक फैक्ट भी मिल रहा है, BEML, BHEL, BEL, HAL, इससे रिलेटेड न्यूज कंप्लीट हो गई, ISRO complete, DRDO complete, exercise complete. ये छोटा सा एक्सरसाइज अपने पास रखो, ये लिख लेना एक जगह कि नहीं यार जब भी आएगा ना अब हमें इस तरीके से अपने पास नोट्स बना के चलने हैं, ठीक है। अब यहां पर जरा कंप्लीट कर लेते हैं। यहां मैंने फ्रांस, यूके सबकी एक्सरसाइज लिंक करी है। फ्रांस के साथ कौन सी है? शक्ति, वरुण, गरुड़ और डेजर्ट नाइट, यही तो है, शक्ति, वरुण, गरुड़, डेजर्ट नाइट। मैं अभी वेन्यू की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ नेम नेम बात कर रहा हूं कि फ्रांस के साथ भारत की कितनी एक्सरसाइज होती है, 4 एक्सरसाइज होती है, Shakti, Varun, Garud, desert knight. Okay, UK के साथ भारत की 4 एक्सरसाइज होती है, यूके के साथ भी 4, एक और नई स्टार्ट हुई है। इसमें अभी तक जितनी भी एक्सरसाइज हम लोगों ने पढ़ी थी उसमें एक नाम था Ajay warrior, Ajay warrior, okay, Konkan, Konkan हो गया, दूसरा हो गया इंद्रधनुष हो गया, ठीक है, इंद्रधनुष, इंद्रधनुष, और चौथी एक्सरसाइज हो गई कोंकण शक्ति, कोंकण शक्ति, ठीक है। तो ये अजय वॉरियर, कोंकण, कोंकण शक्ति एंड इंद्रधनुष, ये किसके साथ है? यूके के साथ exercise. UK clear, France clear. USA युद्ध अभ्यास Vajra Prahar, Cope India, tiger Trump, okay, युद्ध अभ्यास Vajra Prahar, Cope India, tiger Trump, ये तो बच्चे बच्चे को पता होगा यार। युद्ध अभ्यास Vajra Prahar, Cope India, tiger Trump, ये भारत की यूएसए के साथ एक्सरसाइज है, ओके। सिंगापुर के साथ भारत की, ओमान के साथ उठा लेते हैं पहले, ओमान ये रहा, ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया। ओमान, ओमान के साथ भारत की 3 एक्सरसाइज होती है, अल नागा, ठीक है, नसीम अल बहर, नसीम अल बहर, ठीक है, और एक होती है ईस्टर्न ब्रिज, ईस्टर्न ब्रिज, ठीक है मेरे भाई। अल नागा, नसीम अल बहर, ईस्टर्न ब्रिज, ओमान हो गया। सिंगापुर के साथ भारत की कौन कौन सी एक्सरसाइज है सर? सिंगापुर 3 होती हैं, सिम्बेक्स, बोल्ड कुरुक्षेत्र, ओके, एक रही थी आपकी Simbex, bold Kurukshetra, Agni warrior, Agni warrior, ये तो यार याद होगा, बोलने में दिक्कत होती है आपको, मेरे को क्या बोलने में दिक्कत है भाई, मैं तो कितना शुद्ध अच्छा बोल रहा हूँ। Simbex, bold Kurukshetra, Agni warrior, Ajay warrior, Konkan, Indradhanush, Konkan Shakti, Yudh Abhyas, Vajra Prahar, Cope India, tiger Trump, Shakti, Varun, Garud, desert knight, Al Naga, Naseem Al Bahr, eastern bridge, ठीक है, क्लियर है। Next, national organ donation day is celebrated on which day? राष्ट्रीय अंगदान दिवस किस दिन को मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष जो राष्ट्रीय अंगदान दिवस है इसको हम लोग किस दिन को ऑब्जर्व करते हैं?
एनसीसी वाला डे गड़बड़ हो गया, उसे करेक्ट कर लीजिएगा। Fourth Sunday of November observe करते हैं और इस बार फोर्थ संडे कब रहा था आपका? 28 नवंबर को, ठीक है। एनसीसी डे उसे करेक्ट कर लीजिएगा प्लीज। लास्ट ईयर हम लोगों ने जब मैंने पढ़ाया था आपको तो मैंने उसमें सिर्फ एडिशन चेंज कर दिया था। I felt कि वो आपका सेम डे ही रहता होगा रेजिंग डे तो, बट यहाँ पर ये फोर्थ संडे सेलिब्रेट किया जाता है एनसीसी डे को, ठीक है। 1 मिनट एक बार और, Fourth Sunday November, NCC day is celebrated every year on fourth Sunday of November. Please यार इसे करेक्ट कर लेना, ओके। अब जरा नवंबर के डेज में डेज का रिवीजन कर लेते हैं जो ऑप्शन में सेट है अपने लिए। लाइक 18 नवंबर को इस बार कौन सा डे रहा है? वर्ल्ड फिलोसफी डे, ठीक है, ये हम लोगों ने पढ़ा था। 20 नवंबर को कौन सा डे रहा? वर्ल्ड चिल्ड्रन डे, ठीक है। कल 12 बजे का सेशन डेज पे ही होने वाला है कल वाला। 19 नवंबर को था वर्ल्ड टॉयलेट डे, ओके, विश्व शौचालय दिवस। वर्ल्ड एंटरप्रेन्योरशिप डे, ये भी आपका 19 को रहा। World women entrepreneurship day, world नहीं, women entrepreneurship day, world toilet day 19 November, ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा, ये दोनों ही डे अपने लिए इंपॉर्टेंट है। 19 क्लियर हो गया, 20 क्लियर हो गया, ठीक है। 21 को डे आता है आपका world fisheries day, world television day, okay, world fisheries day, world television day, ठीक है। तो 21 क्लियर हो गया, 20 क्लियर हो गया, 19 क्लियर हो गया, 18 क्लियर हो गया। 27 को कौन सा डे ऑब्जर्व किया जाता है? तो यही अपना आंसर है, नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे आपका इस दिन ऑब्जर्व किया जाता है। क्लियर भाई? ठीक है, नेक्स्ट आगे। In its latest report, Moody's Investor Service has projected India's GDP growth rate at what percent into 2022 financial year, 7.9% in 2023। बताइए, Moody's Investor Service के अकॉर्डिंग जो इंडिया का जीडीपी ग्रोथ रेट है वह कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? Moody's Investor Services, पहले मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने जो भी कहा था कि 7 पॉइंट, मतलब इसका ये कहना है 9.3% रहेगा, ठीक है, as per Moody's Investor Service, okay. बस यहां पर एक रेट और याद रख लेना कि रिजर्व bank ऑफ इंडिया ने 2021-22 के लिए इंडिया का प्रोजेक्शन कितना कर रखा है, 9.5% रहने का अनुमान है। एज पर एनएसओ जो क्वार्टर 1 रहा है उसमें इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी रही है, it is 20.1%, ठीक है। ये दो अपने लिए सुपर इंपॉर्टेंट बनती हैं। एज पर RBI 2021-22 9.5%, as per NSO 2021-22 का पहला क्वार्टर में जो एग्जैक्ट रही थी it was 20.1%, 20.1%, ठीक है। Hockey India has announced squad for upcoming men's Asian Championship Trophy which will be held at Dhaka, Bangladesh at the Maulana Bhasani Hockey Stadium. Who will lead the side? Okay, Hockey India ने आगामी पुरुष एशियाई चैंपियन ट्रॉफी के लिए एक टीम की घोषणा की जो ढाका बांग्लादेश में मौलाना भसानी हॉकी स्टेडियम में आयोजित की जाएगी। कौन टीम की अगुवाई करेंगे? तो दोस्त इनका नाम है Manpreet Singh. Okay, Manpreet Singh Indian team की अगुवाई करेंगे। जो विवेक सागर प्रसाद है जो कि मध्य प्रदेश से हैं, ये क्या कर रहे हैं? FIH जो जूनियर वर्ल्ड कप हो रहा है उसमें इंडियन टीम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। रवि दाहिया, बजरंग पूनिया, नीरज चोपड़ा, ये सब ये मतलब मेडलिस्ट रहे हैं किसमें, जो ओलंपिक रहा था इस साल उसमें, ठीक है, जो टोक्यो ओलंपिक रहा था उसमें रवि दाहिया, बजरंग पूनिया और नीरज चोपड़ा, इन्होंने भारत के लिए मेडल जीते थे। तो आप एक काम भी कर सकते हो, आज ओलंपिक का और पैरालंपिक का रिवीजन कर लेना अगर वक्त मिले तो, ओलंपिक पैरालंपिक। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? यहां से आपके लिए डेफिनेटली क्वेश्चन बनने जा रहा है। निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? <clears throat> रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जो है वो नई दिल्ली में आएंगे ऑफिशियल विजिट पे 6 दिसंबर को। 21st India Russia जो एनुअल समिट रहने वाला है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के साथ, उसमें शिरकत करने के लिए। Okay, first India Russia 2+2 dialogue भी आयोजित किया जाएगा जो कि नई दिल्ली में ही रहेगा 6 दिसंबर को। ये स्टेटमेंट भी ट्रू है। डिफेंस मिनिस्टर भारत के राजनाथ सिंह पार्टिसिपेट करेंगे, external affair minister S Jaishankar Bharat की तरफ से रिप्रेजेंट करेंगे, जबकि रशियन जो साइड रहेगी उसको रिप्रेजेंट करेंगे उनके foreign minister Sergei Lavrov. Okay, जो डिफेंस मिनिस्टर होंगे सर्जी सोइगु। ओके, तो सर्गेई सोइगु ये रिप्रेजेंट करेंगे और सर्गेई लावरोव भी ये रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, क्लियर है guys? All right, okay, all right. यहां पर जितने भी हैं ये सारे के सारे सही बनेंगे। कोशिश किया करो जब न्यूज थोड़ी अच्छी होना, अच्छी का मेरी परिभाषा यहां पर यह कि 4-5 पॉइंट वहां से बन सकते हैं, तो उसको ना नोट कर लिया करो, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट सी है ना, ये क्वेश्चन 200% बनना है कि 2+2 डायलॉग में डिफेंस मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर इंडिया की तरफ से नहीं, वो रशिया की तरफ से पूछ लेगा। ओके, या इवन ये पूछ लेगा कि इंडिया रशिया एनुअल समिट का ये कौन सा एडिशन है, 21st है, या तीसरा पूछ लेगा इसका वेन्यू क्या है, तो न्यू दिल्ली है। इससे पहले अभी तक कोऑर्डिनेशन के साथ भारत का होता था, जिसमें इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान, ठीक है, ये जो कोऑर्डिनेशन में इसमें यूएसए के साथ 2+2 हो चुका है, इवन यहां से क्वेश्चन भी आ चुका है, ऑस्ट्रेलिया के साथ हो चुका है, यहां से क्वेश्चन आ चुका है, जापान के साथ हो चुका है 2+2। ओके, क्लियर। चलिए अब बढ़ते हैं आगे मेरे दोस्त। अच्छा, एक मिनट का टाइम भी नहीं लूंगा बस यार। एक मेरा बैच है वॉरियर, मैंने वॉरियर में बैंकिंग टर्मिनोलॉजी स्टार्ट कर दी है 9.0 में, मंडे वेंसडे फ्राइडे उसकी क्लास होती है। आप जाइए इस बैच में एनरोल करा लीजिएगा, ठीक है। इस बैच की मैं कल मैंने क्लास ली थी, कल मेरी जो क्लास थी इसमें 2 घंटे 20 मिनट की नॉन स्टॉप क्लास चली थी, नॉन स्टॉप क्लास रही थी कल 2 घंटे 20 मिनट की। फर्स्ट टाइम ही होगा मैंने वॉरियर में 2 घंटे पढ़ाया है, नहीं तो 1 घंटे 40 मिनट 45 मिनट ही हम लोग का सेशन होता है। कल इतना मजा आ रहा था भाई, सभी लोग बच्चे अवेलेबल थे और मजा आ गया कल के सेशन में। तो जिन्होंने कल का सेशन स्किप किया वॉरियर का, प्लीज जाकर देखिएगा। बैंकिंग टर्मिनोलॉजी अपडेटेड हम लोग पढ़ रहे हैं। बैंकिंग ओम्बड्समैन अब नहीं रहा है, एनबीएफसी ओम्बड्समैन नहीं रहा, डिजिटल ओम्बड्समैन नहीं रहा, ये सब खत्म हो चुके हैं। इंडो नेपाल रेमिटेंस स्कीम में काफी चेंजेस आए, काफी कुछ है जो वॉरियर 9 अपडेटेड आपको मिल रहा है उसमें मिलेगा। जाइए फाइनेंशियल अवेयरनेस जो टारगेट कर रहे हैं इस बैच में एनरोल कराना। आज Y168 code लगा लेना, डबल वैलिडिटी मिल रही है bank महापैक में, ये सब मिलेगा, ठीक है। चलिए आज की पहली और इंपॉर्टेंट न्यूज ध्यान से समझते हैं।
NITI Aayog release first ever multi dimensional. Sir बस सर, अच्छा एक मैं तुम्हें उदाहरण देता हूं, मेरी बात को समझना बड़े तसल्ली से। कल मैंने 52nd international film festival of India कराया। कितने मिनट का सेशन था वो? 8 से 10 मिनट का सेशन था। पूरे दिन में मात्र 6000 लोगों ने वो देखा था। क्यों ऐसा क्यों मेरे भाई? और जिन्होंने नहीं देखा वो इतने कौन से इंपॉर्टेंट टास्क में थे कि 10 मिनट का वक्त नहीं निकाल पाए। सो जाते हैं लोग, जगाना पड़ता है, और जगाने की प्रोसेस को ही हम बार बार बोलते रहते हैं। जो बार बार सुन रहे होते हैं उनको लगता है कि इरिटेट कर रहे हैं, but it is my duty. Okay, थोड़ा समझा करो बात को। और दूसरा एक चीज़, अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट सेशन है तो समझो, टाइम पास करने नहीं आ रहे हैं। और अगर वहाँ पर आप लोगों के लिए 52nd international film festival of India पर सेशन बनाया जा रहा है, उसका पर्पज़ है कोई। और अगर उस सेशन में आप लोग जुड़ गए होते तो मैं यह सेशन में आज नहीं लेकर आया होता उसे, उस कंटेंट को मैं आज फिर कराऊंगा। उसका कारण है कि यार उस वाले सेशन में तुम लोग आए नहीं। मैंने ओम्बड्समैन कराया, ओम्बड्समैन वाले सेशन को 15,000 लोगों ने देखा है। यहाँ पर 70-70, 80-80 हज़ार बच्चे लाइव देखते हैं, मतलब पूरे दिन में देख रहे हैं, ओवरऑल सेशन देख रहे हैं। क्यों ऐसा क्यों? क्या इंपॉर्टेंट नहीं है क्या? वहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा? या खुद को मान चुके हैं कि नहीं यार यहाँ से तो एग्जाम में क्वेश्चन आना ही नहीं है, हाँ, या वो सुपीरियरिटी वाले फील आ गया, नहीं यार हमको तो पता है क्या आएगा क्या नहीं आएगा। तो थोड़ा तो दिमाग लगाओ, थोड़ा तो सेंस लगाया करो, 10 मिनट का टाइम निकाला करो। ये खाना पूर्ति करने से काम चलने वाला नहीं है। आपका गुस्सा भी बहुत प्यारा है सर। हाँ गुस्सा भी प्यारा है, ले लो मजे, पढ़ लो चुपचाप से भाई, तसल्ली से शांति से चीज़ों को समझ लो। अब एक ने मेरे को छोटा सा एक और चीज़ बताता हूँ। एक ने मुझे बड़ा बढ़िया मैसेज किया कि सर ये डिजिटल ओम्बड्समैन आपने तो कराया नहीं था। मैंने कहा हाँ मैंने नहीं कराया था मेरे भाई, वो आशीष गौतम कोई दूसरा है जिसने कराया था। मैंने पढ़ाया था क्वेश्चन, डिजिटल ओम्बड्समैन बताया कि there are 3 types of ombudsman जिसको जून में इंटीग्रेट करेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि बैंकिंग ओम्बड्समैन होता है, एनबीएफसी ओम्बड्समैन होता है, तीसरा कौन सा ओम्बड्समैन है जिसको इंटीग्रेट किया जा रहा है? नहीं पढ़े थे। अरे यार सर आते हो प्रमोशन करते रहते हो, अरे सर आते हो बताते रहते हो। अबे तो भाई एक बात बताओ, समझने की तुम्हें भी ज़रूरत है, हर चीज़ नहीं अवेलेबल हो सकती यूट्यूब पर, कैसे अवेलेबल हो जाएगी और कौन कर रहा है? एक ऑर्गेनाइजेशन इतनी बड़ी बिल्ड हुई है तो उस ऑर्गेनाइजेशन को रन करने के लिए भी तो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। समझो थोड़ा, नॉमिनल प्राइस चीज़ों के अवेलेबल है, ऐसा नहीं है कि बहुत ह्यूज प्राइस है। 790 में वॉरियर, 880 में करंट अफेयर है, पूरा bank महापैक 3000 में हमें अवेलेबल है <laughs> एक साल के लिए। और क्या चाहिए? बट नहीं, हमको तो उसमें भी और चाहिए। कितना चाहिए? वही वाली बात है, जब दूध देने वाला आता है ना, वो दूध दे रहा होता है, ऊपर से डलवाने वाली वो आदत जाएगी नहीं, नहीं डाल दे, सेटिस्फेक्शन लेवल ही नहीं आई होगा। गोलगप्पे खाते टाइम मीठा जब तक फ्री का नहीं खा लेंगे तब तक आदत ही नहीं है। अरे मैं कह रहा हूँ छोड़ो फ्री, ये आदत छोड़ो, ये फिर भी जो सेशन यूट्यूब पे हो उनके लिए तो सीरियस हो जाओ, उन सेशन को तो कंप्लीट करो। ओम्बड्समैन वाला सेशन इतना इंपॉर्टेंट है, उसको किसने देखा है? कितने लोगों ने देखा होगा? 15,000 लोगों ने मात्र देखा है। सिर्फ 15,000 ही बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं क्या? या इवन ओम्बड्समैन तो हर किसी को पता होना चाहिए ना, तुम्हारा पैसा नहीं कटेगा कभी, ट्रांजेक्शन कर तो कभी तो पैसा कटेगा ना, ट्रांजेक्शन पूरा नहीं होगा, हर किसी के साथ होता है। फिर क्या करोगे? फिर ढूंढोगे, गूगल करोगे, फिर यूट्यूब पर सर्च करोगे how to take my money back है, या bank जाओगे, bank के चक्कर लगाओगे, क्या करोगे?
नेक्स्ट सर, हाँ नेक्स्ट, ठीक है भाई, ले नेक्स्ट ही कर रहा हूँ। <clears throat> NITI Aayog, जरा ध्यान से समझिए। NITI Aayog release first ever multi dimensional poverty index to measure poverty at national, state, UT and district level. ठीक है, नीति आयोग ने राष्ट्रीय, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जिला स्तर पर गरीबी मापने के लिए पहली बार बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया है। अब गरीबी सूचकांक की बात करते हैं, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है, काफी चीजों को यहाँ पैरामीटर माना गया और उसके बेसिस पे यहाँ पर इंडेक्स जारी किया। ओके, अब जरा समझना, इस इंडेक्स में टॉपर स्टेट कौन सा है? ये दिख रहा है बिहार, सबसे ज्यादा गरीबी यहीं पर है। ओके, सबसे लोएस्ट कौन सा है? तो केरल, आपको यहाँ पर ये दिख रहा होगा। ठीक है, ये केरल, यहाँ पर देखो दोस्त हर तरीके से दे रखा है, मोर देन 40 चल रहा है परसेंट, तो ये रेड से मार्क कर रखा है, रेड जोन है यहाँ पर। ठीक है, और ये लेस देन 10 है तो ये यहाँ पर ग्रीन, डार्क ग्रीन से आ रहा है। तो मतलब ये जो परसेंटेज ऑफ पीपल है who are multi dimensional poor, मतलब जो कि गरीबी हैं, मतलब गरीब कितने परसेंट बिहार में गरीब 51.9% हो गया, केरल में 0.7% है। ये मेरा कहना नहीं है, ये दोस्त नीति आयोग का, उसका कहा कि Bihar had the highest share of multi dimensionally poor people while Kerala is least. Kerala में सबसे कम है, बिहार टॉप पर रहा है। इस इंडेक्स में काफी कुछ है पढ़ने के लिए, कि करके पढ़ते हैं, जरा देखिएगा इसको। Bihar emerged as the poorest state as per the first ever multi-dimensional poverty index prepared by the NITI Aayog. NITI Aayog के द्वारा जो first ever multi dimensional poverty index prepare किया गया उसमें बिहार टॉप पर रहा। इस इंडेक्स के अनुसार जो बिहार है उसमें हाईएस्ट पोर्शन ऑफ पीपल है जो कि पॉवर्टी के साथ है। प्लीज परसेंटेज जरूर याद रख लेना, इस बार एग्जामिनर ने बहुत कर्रा धोआ है और वो इस तरीके के क्वेश्चन पूछा है, परसेंटेज कि इतने इंडेक्स में इतना स्कोर इस तरीके से। तो 51.91% जो स्टेट की पॉपुलेशन है वो मल्टी डायमेंशनल पुअर कैटेगरी के तहत आती बिहार की, ठीक है। बिहार के बाद झारखंड में 42.16% है दूसरे नंबर पे, और तीसरे नंबर पे ये उत्तर प्रदेश है 37.79% के साथ है, 37.79% के साथ। I hope यार गाइज ये वाला भी क्लियर होगा आपके, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी आपके, ठीक है, क्लियर है ना ये। नेक्स्ट आगे देखना, जो ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है इसके 3 डायमेंशन रहे, ये इंपॉर्टेंट बनेगा, तीनों पूछा जा सकता है, हेल्थ है, एजुकेशन है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है। इन तीनों को यहाँ पर आधार माना गया, इन तीनों के आधार पर ही इस इंडेक्स को जारी किया गया। Health, education, standard of living कैसा है उस स्टेट का, तो उसके आधार पर ये कहा गया। इवन यहाँ पर 12 इंडिकेटर भी रखें जिसमें कि आपका nutrition, school attendance, year of schooling, drinking water, sanitation, bank account, ये सब चीजों को कंसीडर किया गया। तो 12 इंडिकेटर हैं, 3 डायमेंशन है, 3 डायमेंशन कौन से वो याद रखना, 12 इंडिकेटर तो एक बार के लिए शायद ना याद रखो, ठीक है।
जो मेथोलॉजी जो यूज की गई है एमपीआई के लिए उसको डेवलप किया है Oxford poverty and human development initiative. जो Oxford poverty and human development initiative है वो और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इनके द्वारा ये जो मेथोलॉजी डेवलप की गई थी उसको यूज किया गया था एमपीआई कैलकुलेट करने के लिए। और ये जो मेथोलॉजी है ना ये ग्लोबली एक्सेप्टेबल है। ओके, तो मतलब और भी देश हैं जिसको इसको मतलब एक्सेप्ट कर चुके हैं और इसका यूज करते हैं एमपीआई कैलकुलेट करने के लिए, और इंडिया ने भी इसका यूज किया। ये बहुत अच्छा पॉइंट आया, ये वाला पूछा जा सकता है कि ये जो मेथोलॉजी है इसको बनाने वाले का नाम क्या है, तो यूएनडीपी हो गया, दूसरा Oxford poverty and human development initiative हो गया। ओके, अब यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इससे रिलेटेड स्टैटिक फैक्ट पूछ सकते हैं। पहले लास्ट वाला पढ़ लेते हैं हम लोग। यहां पर जरा देखो, केरल जो है ना, केरल ये लीस्ट है, फिर उससे दूसरे पे नीचे से तीसरे पे सिक्किम, चौथे पे तमिलनाडु, पंजाब है। Top 5 lowest poverty state across India, मतलब जहां पर गरीबी कम है, ठीक है, प्रॉस्पेरस है। केरल है, गोवा है, सिक्किम है, तमिलनाडु है, पंजाब है। अच्छा, यूपी किस नंबर पे है? तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश है गरीबी में, बहुत बढ़िया। कोट्टम जो केरल है ना, ये एक इकलौता डिस्ट्रिक्ट है जहां पर जीरो पॉवर्टी है अक्रॉस कंट्री, मतलब पूरे देश में अगर हम लोग बोले शून्य गरीबी की दर्ज करने वाला जो राज्य, एकमात्र राज्य, उसका नाम क्या है, ठीक है, तो दोस्तों ये है कोट्टम इन केरल। तो बहुत डिटेल में पढ़ लिया हम लोगों ने, टॉप लोएस्ट हो गए, टॉप, और इनका परसेंटेज भी याद रख लेना, ठीक है। कोट्टम केरल हो गया, यहाँ पर टॉप 3 क्लियर हो गए कि सबसे ज्यादा गरीब कौन से हैं, न्यूट्रिशन के आधार पर आया है, मतलब इवन जो पैरामीटर्स रहे, पैरामीटर्स कौन कौन से हैं, या इसको इन्होंने यहाँ पर नाम डायमेंशन दिया है वो कौन कौन से, वो याद रखने हैं आपको। Health, education, standard of living है। Okay, United Nation Development Programme ये कब बना था? 1965 में। Exact date is 22 November 1965। New York में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। बस अपने को पहले इतना याद रखना है, UNDP United Nation Development Programme, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 22 नवंबर 1965 को, 22 नवंबर 1965 को स्थापना हुई। न्यूयॉर्क सिटी इसका हेडक्वार्टर हो गया। अचीम स्टीनर इसके हेड है, जो वर्तमान में इसके हेड है इनका नाम है HM Steiner. Okay, HM Steiner इसके हेड हो गए, ठीक है। अच्छा, इसके साथ ही आप लोग नीति आयोग भी पकड़ के चलो कि नीति आयोग के हेड कौन है, नीति आयोग कब स्थापित हुआ था। नीति आयोग के सीईओ का नाम है अमिताभ कांत, अमिताभ कांत, ओके। और जो इसके वाइस चेयरमैन है he is Rajiv Kumar. ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है क्योंकि चेयरमैन तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, वाइस चेयरमैन राजीव कुमार हो गए, सीईओ का नाम है अमिताभ कांत, अमिताभ कांत, ओके। अच्छा, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 को, 1 जन 2015। पहले प्लानिंग होता था, अब ये नीति हो गया है, ठीक है, बस इतना फर्क हुआ और कुछ नहीं है, बाकी सारी चीजें ज्यों की तो हैं। और एक ये भी आ सकता है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो न्यू दिल्ली इसका मुख्यालय है, ठीक है भाई, क्लियर, न्यू दिल्ली इसका मुख्यालय हो गया। नेक्स्ट, सेंटर हैज कॉन्स्टिट्यूटेड, केंद्र ने क्या किया है कि एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है, Central Vista Oversight Committee. Please keyword mark कर लीजिएगा इसे, सेंट्रल विस्ता सेंट्रल विस्ता ओवरसाइट कमेटी बनाई है, जो ये विस्ता प्रोजेक्ट है उसके लिए ओवरसी करने के लिए 20,000 करोड़ के इस प्रोजेक्ट को for a period of 2 years. Former finance secretary Ratan P Wattal जो है इनको अपॉइंट किया गया है इस पैनल का chairman. Super duper important, direct examiner यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि अभी जो सेंट्रल विस्ता के लिए एक कमेटी बनाई गई है उस कमेटी के हेड का नाम क्या है। ओके, तो गाइस क्लियर है, रतन पी वातल। अभी रिसेंट में काफी कमेटीज बनाई थी, हम लोगों ने पढ़ी भी थी, उसमें एक थोड़ा सा अगर रिवीजन हम लोग कर लेते हैं प्रीवियस कमेटीज का, अगर आपको वैसे भी याद हो तो प्लीज़ मुझे कुछ शेयर करिए जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कमेटी है। जैसा अभी एक कमेटी बनाई गई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ी सी पुरानी है बट है बहुत इंपॉर्टेंट, मिशन कर्मयोगी को रिलेटेड। रिसेंट की तो मैं रिवाइज करा चुका हूँ। मिशन कर्मयोगी क्या था कि वो civil services capacity building, civil services capacity building एक प्रोग्राम है, ठीक है, ऐसा था national programme for civil services capacity, national programme for civil services capacity building, इसका नाम है मिशन कर्मयोगी। और इसके माध्यम से ब्यूरोक्रेटिक रिफॉर्म लाने के लिए कमेटी बनाई थी। फॉर्मर इन्फोसिस सीईओ जो SD Shibulal हैं, SD Shibulal, उनको इस कमेटी का हेड बनाया गया था, SD Shibulal को, ठीक है। अभी हाल फिलहाल एक कमेटी और इम्पोर्टेंट कमेटी बनी थी जो कि एटीएम चार्जेस को रिव्यू करने के लिए बनाई गई थी, एटीएम चार्जेस को रिव्यू करने के लिए, ओके, जो एटीएम चार्जेस होते हैं, उस कमेटी का नाम था वीजी कनन कमेटी, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, VG Kannan committee, okay, ATM charges review करने के लिए जो कमेटी बनाई थी। इवन दोस्त अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि जो शिप होती है, शिप फाइनेंसिंग या लीजिंग को लेकर भी अभी एक कमेटी बनाई गई थी, शिप फाइनेंसिंग, ये बनाई थी IFSC ने, International Financial Service Centre Authority, okay, और इसके हेड का नाम था वंदना अग्रवाल, वंदना अग्रवाल। ये आप लोगों को याद नहीं होंगे ये कमिटीज, ये वाली, क्योंकि मैंने आपको जो 8-10 कमेटी पढ़ाई है वो रिसेंट की ही मैं रिवाइज कराता रहा हूँ, तो ये और आप लिखना, वंदना अग्रवाल है, IFSC International Financial Service Centre Authority, इसने एक कमेटी बनाई थी शिप लीजिंग के लिए, ओके, या शिप फाइनेंसिंग के लिए, और उसको लेकर ये कमेटी जो बनी थी इंपॉर्टेंट कमेटी है, ठीक है, क्लियर है, वंदना अग्रवाल, ये नाम याद रखना। इवन अभी गवर्नमेंट ने एक और कमेटी बनाई थी जो कि ये थे पेंडोरा पेपर लीक रहा था ना, पेंडोरा पेपर लीक, ओके, और पेंडोरा पेपर लीक का जो इन्वेस्टिगेशन है इसके लिए एक कमेटी बनाई थी, उसके नाम था जेवी मोहपात्रा, मतलब जो सीबीडीटी के चेयरमैन जेवी मोहपात्रा साहब, उनकी अध्यक्षता में ये जो पेंडोरा पेपर लीक है, प्लीज इसे सुपर इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, Pandora paper leak related committee JV Mohapatra, JV Mohapatra, okay. Government ने एक और बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी बनाई है जो डिफरेंट जीएसटी की स्लैब है, लाइक 5%, 12%, 18%, 28%, इनको क्लब किया जाए, ओके, इनको मर्ज किया जाए, उसको लेकर कैसे काम करना है, क्या करना है, इसको लेकर कमेटी बनी, उसके हेड बने थे Basavaraj S Bommai, okay, एस बोमई, बसवराज एस बोमई। मैं 2-3 बार इसलिए रिपीट कर रहा हूं आपके जहन में ये आ जाए, यहां से क्वेश्चन आना ही है। अभी एक कमेटी और बनाई गई थी, company law committee. Okay, company law committee का टेनर एक्सटेंड किया गया, बना तो पहले ही गई थी 2022 तक, सितंबर तक इसको रखा है कंपनी लॉ कमेटी को। और कंपनी लॉ कमेटी के जो चेयरमैन है इनका नाम है राजेश वर्मा। ओके, क्या नाम है मेरे भाई? Rajesh Verma, company law committee के chairman, company law committee chairman Rajesh Verma. Okay, Puneet Dalmia हम लोग पढ़ चुके हैं, ये कमेटी तो हम लोगों को पता है, पुनीत डालमिया वाली। ठीक है भाई, क्लियर है इतना सभी के? सर माइक चेंज करिए भाई, आज की बात है, कल से गुड़गांव पहुंच जाऊंगा तो अब फिर परमानेंट वहीं से सारी क्लासेस होंगी, तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, फिर माइक सब कुछ तुम्हें बढ़िया मिलेगा, एक नंबर। ठीक है, एक नाम जरूर याद रख लेना, के कस्तूरी रंगन। ये नाम ऐसा है, ये आज से 2 साल बाद भी एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा। हम लोगों ने देखा था जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है उसकी ड्राफ्टिंग कमेटी जो रही थी, ड्राफ्टिंग कमेटी एग्जाम का क्वेश्चन है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन है? के कस्तूरी रंगन। और इनको अभी हाल फिलहाल नेशनल करिकुलम जो फ्रेमवर्क है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, इससे रिलेटेड जो कमेटी है उसका भी हेड बनाया गया के कस्तूरी रंगन को। ठीक है, नेक्स्ट यार, Indian tennis player Ramkumar Ramanathan. ठीक है, ये नेम इंपॉर्टेंट हो गया हमारे लिए। सबसे पहले तो Ramkumar Ramanathan is related to which sport, ये क्वेश्चन ये बहुत अच्छा बन सकता है। तो he is related to tennis. Okay, Indian tennis player, he has won maiden single title on ATP Challenger Tour. इससे पहले भाई फाइनल में काफी दफा पहुंचे बट जीत नहीं पाए थे। इस बार इन्होंने अपना पहला जो सिंगल टाइटल है ATP challenger tour का वो जीत लिया है। असल में ये हुआ कहां था, किनको हराया वो देख लेते हैं। इन्होंने क्या किया था कि एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है एवगेनी कार्लोवास्की। ओके, एवगेनी कार्लोवास्की, इनको हराकर ये टाइटल अपने नाम किया है। बहरीन के मनामा में ATP 80 Manama event रहा था, बहरीन के मनामा में ATP 80 Manama event रहा था, उसमें इन्होंने सिंगल्स में एवगेनी कार्लोवास्की इनको हराकर जीत लिया टाइटल। ओके, क्वेश्चन ये भी आ सकता है यहां से कि he is from which state, ये किस स्टेट से हैं? एनी आइडिया? एनी आइडिया मेरे भाई, ये किस स्टेट से हैं? ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिए जाते हैं, इसलिए बताओ मेरे भाई ये किस स्टेट से हैं? ओके, बहुत बढ़िया सर, तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु, ये नाम जरूर याद रखना स्टेट का, Tamil Nadu. Next, IIT Bombay graduate Parag Agrawal has been appointed new Twitter CEO. IIT Bombay से स्नातक जो है, मतलब पराग अग्रवाल इंडियन ओरिजिन, इनको नया ट्विटर सीईओ नियुक्त किया गया है। अब ये कोई यार डायरेक्ट क्वेश्चन ना पूछते हुए ये पूछेगा इन्होंने रिप्लेस किसको किया है, तो रिप्लेस इन्होंने किया जैक डॉर्सी को। बस इतना याद रखो कि ट्विटर के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं, जैक डॉर्सी की जगह पे, तो पराग अग्रवाल। ठीक है, हो सकता है ये क्वेश्चन आप छोटा सा पूछ ले, ट्विटर की स्थापना कब हुई थी, ट्विटर का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कुछ भी पूछ सकता है एग्जामिनर, आप उसे अब रेस्ट्रिक्टेड नहीं कर सकते। हम लोग हमेशा ये कहते हैं कि जो अभी तक नहीं आया उसके आधार पर, लेकिन कुछ भी पूछ सकता है उसमें। ये तो मोस्ट कॉमन होता है कि foundation year, it was founded in which year, to 21 March 2006 को, 2006 को, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 21 मार्च 2006 को। इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका यूएस के कैलिफोर्निया में है, कैलिफोर्निया ये जरूर याद रखिएगा, okay, US California San Francisco. और तीसरा नाम अपने लिए इंपॉर्टेंट हो गया पराग अग्रवाल, जो कि अब क्या है, इस सीईओ है, ठीक है, क्लियर है। Next, noted mountaineer from Uttarakhand Harshwanti Bisht, okay, noted Uttarakhand की प्रसिद्ध पर्वतारोही Harshwanti Bisht, she has been appointed as the first women president of Indian Mountaineering Foundation. ये इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन 1958 में तो बना था, न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर है इसका, और इसके जो प्रेसिडेंट यहाँ पर फर्स्ट वीमेन प्रेसिडेंट बनी, इनका नाम है Harshwanti Bisht, okay, Harshwanti Bisht. I hope यार ये क्लियर होना चाहिए, Harshwanti Bisht. Hero MotoCorp announce appointment of former chairman of SBI Rajnish Kumar as an independent non executive director on the board of the company. तो जो कंपनी का बोर्ड है उसमें नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर, इंडिपेंडेंट नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर रजनीश कुमार साहब को इंपॉर्टेंट किया। तो ये कोई और इंपॉर्टेंट होता तो फिर भी इतना रेलेवेंट नहीं बोलते इंडिपेंडेंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के लिए, बट हाँ रजनीश कुमार साहब अपॉइंट हुए, फॉर्मर SBI chairman है, इसलिए यहाँ पर इनका नाम मेंशन कर दिया गया, ओके। <clears throat> ये यार बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, इसकी वजह से लोग थोड़े से परेशान भी हैं, क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या कहा है कि एक वायरस है जो कि साउथ अफ्रीका में अभी डिस्कवर किया गया है, इसका नाम है V.1.1.529, V.1.1.529, और इसको नाम इन्होंने दिया है Omicron, okay, Omicron, it is a Greek letter. और हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ पर कि इसका नेम पूछ सकता है या यूँ पूछ सकता है कि ये कहाँ के रिसर्चर्स हैं, उनके द्वारा डिस्कवर किया गया है कोरोना वायरस का न्यू स्ट्रेन। तो ये साउथ अफ्रीकन रिसर्चर है, उन्होंने यहाँ पर इसको डिस्कवर किया और WHO ने इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न भी घोषित किया है, okay, it is a variant of concern, okay, ये एक चिंता का प्रकार है। और WHO ने इसके लेकर एक ग्रीक लेटर, इसका नाम लेटर से इसको डिनोट किया है ओमिक्रोन से, ओमिक्रोन, ओके, V.1.529, ये जरूर याद रखना। World Health Organization Geneva Switzerland इसका हेडक्वार्टर है, जिनेवा स्विट्जरलैंड, ओके। अच्छा, एक हम लोगों ने पढ़ा था टीबी पार्टनरशिप बोर्ड, हेल्थ से रिलेटेड ना ये भी, टीबी पार्टनरशिप बोर्ड, इसका मुख्यालय भी आपका जिनेवा में ही लोकेटेड है, TB partnership board, okay. Next यार, अब जरा International Film Festival of India का रिवीजन करते हैं, फिर इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ और बढ़ेंगे। 1952 में ये पहली दफा फाउंड किया गया था। हर साल इसको स्टेट ऑफ गोवा जो है इसमें करंटली, मतलब हर साल इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। इस साल 52nd addition रहा है। ये जो फेस्टिवल कंडक्ट किया गया था ये डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के तहत आता है और स्टेट गवर्नमेंट ऑफ गोवा है, उनके द्वारा इसको कंडक्ट किया गया था, ओके।
हिंदी में एक ज्यादा भाई, ये हिंदी में गड़बड़ हो गया, हिंदी छोड़ दो, अंग्रेजी पढ़ लो। ओके, तो ये 1952 में फाउंड हुआ, गोवा स्टेट में हर साल रहता है ये। इसे गोवा सरकार और ये जो डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल है उसके द्वारा संयुक्त तौर पर ऑर्गेनाइज किया जाता है। ये सारे अवार्ड इसमें दिए जाते हैं। गोल्डन पिकॉक हम लोगों ने अभी पढ़ा था, best film award, silver peacock, best silver peacock में best director, best actor, best actor आ जाता है, फीमेल भी, ये अवार्ड दिए जाते हैं। फिर special jury award, life time achievement और Indian personality of the year award, ये सारे अवार्ड पढ़ने जा रहे हैं हम लोग। ठीक है, इस साल कौन सा एडिशन था? 52nd। ये हम लोगों ने कल पढ़ लिया था कि जो गोल्डन पिकॉक अवार्ड है वो जापानीज डायरेक्टर मसाकाजू कानेको को दिया गया है रिंग वॉन्डरिंग के लिए, तो ये वाला अपना डन हो गया। ठीक है, ओपनिंग फिल्म कौन सी रही थी जो ओपनिंग सेरेमनी हुई थी, तो पहली जो मूवी दिखाई गई थी it was the king of all world, ये कार्लोस सोरा की है। ठीक है, the king of all world. अच्छा ये बता सकता है कोई मेरे को, the king of जो ऑल वर्ल्ड मूवी है ये किस देश की है, किस देश की मूवी है, एक बार बताइए ना, ये किस देश की मूवी है क्या ये? और दूसरा क्लोजिंग जो मूवी रही थी आ हीरो असगर फरहादी, ये ईरानियन, ये ईरान की फिल्म है Asghar Farhadi. Satyajit Ray life time achievement award दिया गया मार्टिन स्कॉर्सेसे और स्टेबन सजाबो को। Indian film personality of the year award Hema Malini और प्रसून जोशी को दिया गया। Golden peacock award ring wandering को दिया गया मसाकाजू कानेको को, जो कि जापान के। ओके, सिल्वर पिकॉक में बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड दिया गया वैक्लेव को, वैक्लेव को saving one who was dead, ये साइज रिपब्लिक के हैं। ओके, ये बेस्ट एक्टर अवार्ड दिया गया जितेंद्र जोशी को Godavari. And best actor award female Angela Molina Charlotte के लिए। जो इंटरनेशनल कंपटीशन जूरी रही थी 52nd international film festival of India में, उसके चेयरपर्सन का नाम था ईरान के film maker Rakhshan Beniyat Maid. Okay, Rakhshan Beniyat Maid, ठीक है, रक्षन बेनियत मैद, क्लियर है ये। नेक्स्ट आगे, ये स्पेशल जूरी अवार्ड किसको गया था? रेनता को गया था the first fallen के लिए, और निखिल महाजन को गोदावरी के लिए। यूनेस्को गांधी मेडल ICFT ये लिंगुई the sacred bond के लिए मेहमद को गया है। जूरी स्पेशल मेंशन रोमन को गया है the Dom के लिए। बेस्ट डेब्यू फिल्म जहोरी रही थी मैरी को दिया गया इसके लिए। Jury special mention for debut feature film the wealth of the world Simone Ferriol. एक दो बार पढ़ेंगे तभी याद होगा, ये बहुत सारा हो गया, कैसे याद होगा, सब हो जाएगा, ठीक है, घबराओ ना। सरकार जब सैलरी बढ़ाएगी ना, अरे बहुत ज्यादा सैलरी हो गई, इतना कैसे खर्च करेंगे, तब नहीं बोलोगे, तब तो आने दो, क्या दिक्कत आ रही है। अब उसके लिए मेहनत करने की बात आती है तो मेहनत चाहिए कम, आउटपुट चाहिए पूरा। अरे वाह, तुम्हारा बस चले तो 12 रुपए की मैगी को ना बस सर बनने के लिए पैन में रखें और उसके बाद वो हमें क्यों ना 4 पैकेट दिखने लगे, ऐसा कुछ हो जाए ना, ऐसा फील होता होगा ना कि इन्वेस्टमेंट करें कम और रिटर्न आना चाहिए फुल। बेटा इन्वेस्टमेंट जैसा करेंगे वैसा ही रिटर्न आता है। जितना मीठा डालोगे ना उतनी मिठास आएगी, और जितना कम मीठा डालोगे उतनी कम मिठास आएगी। तो जरा ध्यान रखिए, मिठास पूरी चाहिए तो मीठे की भरपूर करिए। ओके, नेक्स्ट आगे। अब ये साउथ अफ्रीकन फिल्म बराकत वाला मैं पढ़ा दिया था, बरकत वाला, इसमें ब्रिक्स जूरी जो चेयरपर्सन है इनका नाम जरूर याद रखना, राहुल रवेल। ये कल मैंने होमवर्क दिया था आपको, राहुल रवेल, ओके, राहुल रवेल। और इवन इसके अलावा ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल भी पूरा आपके पास ही है कि बेस्ट फिल्म कौन सी थी, बेस्ट डायरेक्टर कौन से, बेस्ट एक्टर कौन है, बेस्ट एक्ट्रेस कौन है, जूरी स्पेशल मेंशन, ये कल हम लोगों ने पढ़ लिया था, ठीक है। नेक्स्ट आगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी अप्रूवल दे दिया यहाँ पर किसको, LIC को, यहाँ पर किस चीज के लिए, to raise its stake in Kotak Mahindra Bank to 9.99%। भारतीय रिजर्व bank ने भारतीय जीवन बीमा निगम को कोटक महिंद्रा bank में अपनी हिस्सेदारी को बढ़ाकर 9.99% करने के लिए अप्रूवल दे दी है। LIC Kotak Mahindra bank 9.99% stake, 30 सितंबर तक इसका स्टेक जो था it was 4.96%, इसे जरूर याद रखिएगा 4.96%, ओके। और अब कितना स्टेक इसका हो जाएगा, एक साल के लिए वैलिड है ये, और 9.99%। कोटक महिंद्रा bank 2003 में बना था, 2003 में, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र है इसका, और इसके वर्तमान में जो MD and CEO है इनका नाम है Uday Kotak, MD and CEO, okay. और जो चेयरमैन है इनका नाम है प्रकाश आप्ते, प्रकाश आप्ते ये चेयरमैन है। Chairman clear, MD CEO clear, headquarter clear, foundation year clear. इसके अलावा जो LIC life insurance corporation of India, इसकी स्थापना कब हुई थी LIC की दोस्त? 1956, 1956, headquarter Mumbai Maharashtra, okay. MR Kumar इसके चेयरमैन है, MR Kumar chairman, ये नाम जरूर याद रखना। और अभी हाल फिलहाल MD के तौर पर एक नाम था मिनी आईपे, ये एग्जाम का क्वेश्चन आ चुका है, मिनी आईपे मैनेजिंग डायरेक्टर है, ओके। इसके अलावा और कौन अभी मैनेजिंग डायरेक्टर बने थे, जरा रिसेंट में एक नाम मेरे को बता सकते हो आप लोग? मिनी आईपे के बाद भी एक मैनेजिंग डायरेक्टर बन चुके हैं इसके। Next, Reserve Bank of India impose monetary penalty of ₹1 crore on Union Bank of India. असल में ये पेनल्टी क्यों लगाई जाती? सीधी सी बात है यार, आशीष गौतम अगर बिगड़ेगा तो क्या जो मेरे पापा हैं मैं या मेरी माँ है मेरे ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाएंगे? बिल्कुल लगाएंगे, मोबाइल ले लेंगे, लैपी ले लेंगे, हो सकता है मेरे से दोस्त बाइक ले लेके कि नहीं बेटा तुम अब आवारा हो गए, लफंडर हो गए, एक काम करो तुम्हारी ये सारी चीजें रोकनी पड़ेंगी तब जाके तुम सुधरोगे, ठीक है। कुछ ना कुछ अब वो मेरे से कह दे कि तुम्हें हर्जाने के तौर पर जो तुमने ये गड़बड़ करी है 10,000 रुपये तुम्हें देने पड़ेंगे, तो मैं नेक्स्ट टाइम करने से पहले सोचूंगा ना। तो वैसे ही ये बैंक्स हैं, इनको इन्होंने bank, जैसे मेरे फादर ने रूल बना रखे मुझे फॉलो करने, माँ ने रूल बना रहे मुझे फॉलो करने, वैसे इनके फादर rbi ने रूल बना रखे हर चीज को लेकर, इनको उन डायरेक्शन को फॉलो करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो फिर यार सच में उनके ऊपर पेनल्टी लगेगी। अभी sbi के ऊपर पड़ा था, यहाँ पर यूनियन bank ऑफ इंडिया के ऊपर पड़ रहे 1 करोड़ रुपए। रीजन क्या है उसके लिए देखो, जो फ्रॉड क्लासिफिकेशन होता है या जो रिपोर्टिंग होती है, जो सेल ऑफ स्ट्रेस असेट होती है, उससे रिलेटेड जो भी डायरेक्शन है, ओके, फ्रॉड क्लासिफिकेशन, रिपोर्टिंग या sale of stress asset related जो डायरेक्शन है, उससे रिलेटेड जो सर्टेन प्रोविजन है उनको ना फॉलो करने की वजह से, उनके ना कंप्लायंस की वजह से ये पेनल्टी यहां पर इसके ऊपर लगाई गई। किस bank के ऊपर, ये जरूर याद रखिएगा, Union Bank of India. Okay, Union Bank of India, इसकी स्थापना कब की गई थी दोस्त? 1919 में, 1919 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? Mumbai Maharashtra. Okay, Mumbai Maharashtra. MD and CEO का नाम है राज किरण राय जी। ओके, राज किरण राय जी, ये नाम जरूर याद रखना। MD and CEO name is Raj Kiran Rai ji. Even guys इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट एक बनता है, जो एग्जाम का क्वेश्चन बन सकता है, it is Andhra Bank and Corporation Bank. इन दो bank को मर्ज किया गया इसमें। Andhra Bank and Corporation Bank now merge with the Union Bank of India. Okay, ये प्लीज याद रख लीजिएगा यार, NTPC तक में, ssc में, bank में क्वेश्चन मोस्ट कॉमन है, ठीक है, कि इस वाले bank में कौन कौन से bank मर्ज हुए हैं। आंध्र bank, कॉर्पोरेशन bank, इन दोनों bank को मर्ज कर दिया गया यूनियन bank में। ओके, नेक्स्ट यार, with aim to boost MSME lending, micro small medium enterprises lending को बूस्ट करने के लिए स्टेट bank ऑफ इंडिया ने अभी एक एग्रीमेंट किया है कैप्री ग्लोबल कैपिटल के साथ। अब ये कैप्री ग्लोबल कैपिटल के साथ किस तरीके का एग्रीमेंट हुआ है? It is a co lending agreement. Co lending agreement मतलब ये होता है कि दोनों मिलकर उधार देंगे। मतलब ये एक ना दोस्त, एक NBFC कहिए इसे आप लोग, ठीक है, बस इतना समझ लो कि sbi के साथ इसने MSME loan के लिए अभी एक कोलैबोरेशन किया है, ठीक है भाई, तो दिक्कत यहां तक, ठीक है। नेक्स्ट, बाकी ये रहा ओवरऑल सेशन, I hope यार क्लियर रहा होगा। कल है 1 दिसंबर, कल से एक और नई शुरुआत, स्टूडियो से लाइव रहेंगे, कल से आप लोगों के लिए और भी चीज़ें ऐड ऑन होंगी। बाकी इसके अलावा आप लोगों को मैं फिर एक चीज़ सजेस्ट करूंगा, फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए मेरा बैच वॉरियर 9.0 चल रहा है। इस बैच को प्लीज़ कंटिन्यू करिए जो SBI PO mains, ibps PO mains या ibps clerk mains के लिए जा रहे हैं, इवन जो bank exam के लिए जाना चाह रहे हैं वो वॉरियर 9.0 में जाकर एनरोल कराइए। मंडे, वेंसडे, फ्राइडे इसकी क्लास होती है, सारी क्लासेस लाइव रहती है, इसकी रिकॉर्डिंग भी आपको अवेलेबल कराई जाती है। ओके, और इवन गाइज ये जो क्लास है ना, इस क्लास की PDF भी आपको अवेलेबल कराई जाएगी। ओके, PDF का कंटेंट आपका इंग्लिश हिंदी ऑलमोस्ट 90% कंटेंट आपका इंग्लिश हिंदी दोनों में रहेगा। बाकी इसकी रिकॉर्डिंग भी आपके लिए अवेलेबल रहेंगी, ठीक है। और इवन जो current affairs का बैच आ रहा है वो 7 दिसंबर से current affairs का बैच स्टार्ट हो रहा है। ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे उसकी क्लास चला करेंगे TTS में, ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे। ये MWF में होगा, मंडे, वेंसडे, फ्राइडे सारी क्लासेस आपको मिलेंगी adda247 ऐप पे। जिनके पास bank महापैक है उनको ये सब कुछ उसी में मिल जाएगा, जिनके पास नहीं है वो जाकर bank महापैक में एनरोल करा लीजिएगा। ऐप पे जाइए, वेब पे जाइए, Y168 code लगाइए, ठीक है। इस कोड पे आपको 78% डिस्काउंट मिलेगा विद डबल वैलिडिटी, ठीक है। चलिए।
ओके, राधे राधे दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, ख्याल रखिएगा अपना।